डंक का वार, दिल्ली, रहो होश्यार दिल्ली में चिकनगुनिया और डेंगु जैसे वाइरल बुखार रोकने के लिए आईए SDMC के साथ जानकारी की कमी आपके डर की वजह बन सकती है इसलिए बीमारी को जानना और उनके लक्षन समझना भी उससे मुकाबले के लिए जरूरी है डेंगु और चिकनगुनिया दोनों ही बीमारियों में बुखार आता है लेकिन चिकनगुनिया में जोडों में तेज दर्द होता है अकर चिकिन गुनिया हो जाए तो बुखार के साथ धर्ड और पैरों पर चकत्ते बन जाना, साथ ही सिरदर्द, आखों में दर्द और रोशनी से डर लगना लक्षणों में शामिल हैं. वहीं दिंगु के लक्षण हैं हलके से तेज बुखार, तेज सिरदर्द, आखों के पीछे दर्द, जोड और मांस्पेश्यों में दर्द और शरीर पर दानों का निकलना, तेज बुखार के साथ साथ पेट में दर्द, लगा तार उल्टी, खोन बहना और सांस लेने में दिक चिकन गुनिया या दिंगु होने के लक्षण दिखने पर डॉक्टर को दिखाना चाहिए, साथ ही धेर सारा तरल पदार्द लेना चाहिए, बुखार आने पर पेरसिटमॉल टेबलेट लेना चाहिए, याद रहे, दिंगु या चिकन गुनिया से बचने का कोई या टीका नहीं है नहीं किसी खास दवा से इसका इलाज किया जा सकता है आईए अब आपको दोनों बीमारियों के फैलने का तरीका बताते हैं चिकनगुनिया और डेंगु फैलाने वाले मच्छर साफ पानी में पनगते हैं और दिन के वक्त ही काटते हैं रोग से बचना है तो मच्छर से बचना जरूरी है ये मच्छर अंडे ना दे सकें इसके लिए घर के आसपास कहीं पानी नहीं जमा होने दिना चाहिए घर के आसपास ड्रम, टायर, गमला या किसी बरतन में पानी ना रहने दें शरीर पर मच्छर से बचने वाली दवाई लगाएं, लंबी बाजु वाले कपड़े और पैंट पहने, जालीदार खिड़की दरवाजे के प्रयोग करें लेकिन घर से बाहर होने वाले संक्रमण से बचने के लिए मच्छर की आबादी का नियंत्रन ही सबसे प्रभावी तरीका है SDMC के इलाके में इसके लिए हेल्प लाइन नमबर है आईए मिलकर इन विमारियों से लड़ाई लड़ें क्योंकि डंक का है वार और दिल्ली नहीं माने की हार